आज इस वीडियो में हम आपको अपने मिनिएचर tabletop garden का एक ओवरव्यू दिखाएंगे और साथ में आपको दिखाएंगे अपने succulents और tabletop plants का कलेक्शन भी और उनके नेम्स और प्राइसेस भी हम आपको बताएंगे। और जिन क्यूट प्लांटर्स में ये प्लांट्स लगे हुए हैं हम उनके प्राइसेस भी आपको बताएंगे और साथ में हम आपको बताएंगे कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी कि कैसे आप अपने घर के स्मॉल स्पेसेस को और कॉर्नर्स को miniature garden में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमारे वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में आपको अपना miniature garden दिखाएंगे जो हमने क्रिएट किया हुआ एक छोटी सी बालकनी में। और ये हमारी ड्राइंग रूम की बालकनी है जिसमें एक शू रैक रखी हुई है। ये शू रैक के ऊपर ही हमने अपना miniature garden क्रिएट किया हुआ है और इस रैक के ऊपर हमने लगाई है ये ग्रास, आर्टिफिशियल ग्रास है ये, और उस ग्रास के ऊपर हमने कुछ succulents और कुछ tabletop plants रखे हुए हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ मैंने कौन-कौन से प्लांट्स वहाँ रखे हैं। सबसे पहले देखिए ये जुनीपर का प्लांट। जुनीपर के तो वैसे ट्रीज़ होते हैं, ये कोल्ड रीजन का, हिली रीजन का प्लांट होता है, बट ये ड्रॉफ वैरायटी का जुनीपर है, इसको जापानीज़ जुनीपर भी बोलते हैं। और ये बिल्कुल ट्री की तरह ही लगता है, जैसे छोटा सा ट्री होता है ना, बस ये बिल्कुल वैसे ही लगता है। और इसकी लीव्स देखिए कितनी खूबसूरत हैं, बहुत ही सुंदर निडल शेप लीव्स इसकी होती हैं। और ये वैसे तो कोल्ड रीजन का प्लांट होता है, लेकिन अगर इसको इंडोर्स में कुछ ठंडी जगह पे रख के ग्रो किया जाए ना तो ये आसानी से ग्रो हो जाता है और अच्छे से ग्रो होता है। और इसको मैंने क्ले पॉट में ही लगाया हुआ है क्योंकि क्ले पॉट्स में लगने से इसकी रूट्स को ठंडक मिलती रहती है। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये, ऐसा लग रहा है जैसे किसी हिली रीजन में पहुंच गए हो, ऐसा ये आवाज़ कराता है। और ये दूसरा प्लांट है, ये फाइलोडेंड्रन की एक वैरायटी है, मैं आपको दिखाती हूँ, उसकी मिनिएचर वैरायटी है ये। फाइलोडेंड्रन वैसे तो आपने बहुत से देखे होंगे, बड़ी वैरायटी के भी देखे होंगे जो मनी प्लांट की तरह माउस स्टिक पे ग्रो हो जाते हैं ना, उसी तरह के, उसी की ये मिनिएचर वैरायटी है। और इसकी लीव्स देखिए कितनी छोटी-छोटी हैं। और ये एक डेढ़ साल से मेरे पास ये प्लांट है। ये प्लांट मैंने फिफ्टी रुपीज़ का परचेज़ किया था और ये जिस पॉट में लगा हुआ है ना, सिरामिक के पॉट में, ये कुछ तीन चार इंच का पॉट है, ये सेवेंटी रुपीज़ का मैंने पॉट परचेज़ किया था। और इसकी लीव्स जो हैं काफ़ी फ्लैशी होती हैं, जैसे succulents की होती हैं ना, कुछ उस तरह की लीव्स होती हैं इसकी, प्लास्टिकी सा अपीयरेंस देती हैं। और इसकी लीव्स देखिए कितनी छोटी-छोटी हैं, बहुत सारी लीव्स तो मेरे फिंगर टिप्स से भी छोटी लीव्स हैं इसकी। और ये जो जुनीपर का ट्री है, ये प्लांट है छोटा मिनिएचर, ये मैंने वन हंड्रेड एटी रुपीज़ का परचेज़ किया हुआ है। इसके अलावा मैं आपको दिखाती हूँ कुछ कैक्टस की वैरायटीज़ के प्लांट्स। ये हॉर्थिया कैक्टस है जो एक छोटे से पॉट में लगा हुआ है और ये तो चार साल से बस इसी सूप बोल में एक और कैक्टस है ये लगा हुआ है। दोनों ही हॉर्थिया कैक्टस हैं। और ये मैंने आ, किसी मदर प्लांट से उसके प्लांट्स से आ, जो पप्स निकलते हैं ना, बस उसमें से ये दोनों प्लांट्स मैंने लगाए हैं। और ये प्लांट्स काफ़ी टाइम से मेरे पास हैं, दो दो ढाई ढाई साल इनको हो गए। और जो सूप बॉल में लगा हुआ है इसको तो शायद तीन चार साल हो गए मेरे पास।
और ये प्लांट्स जो होते हैं डेजर्ट के प्लांट होते हैं तो इनको डायरेक्ट सनलाइट चाहिए होती है कम से कम तीन चार घंटे की। तो मेरी इस बालकनी में तो डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती है तो मैं कभी कभी इसको शिफ्ट कर देती हूँ दूसरी बालकनीज़ में भी। और इसके साथ मैंने रखा हुआ है ये ग्रैप्टोपेटलम का प्लांट। ये succulent plants होते हैं और ये बहुत सारे कलर्स में आते हैं। इसमें पिंक, रेड, मैरून, पर्पल बहुत सारे कलर्स आते हैं। मेरे पास ये दो कलर्स के प्लांट हैं, एक ही ग्रे और पिंक किश ग्रे कलर का है और एक इसके साथ ही है ये लाइट ग्रीन कलर का प्लांट है। और ये succulents की खास बात ये होती है कि ये लीव से भी ग्रो हो जाते हैं, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट्स होते हैं, इजी टू मेंटेन प्लांट होते हैं। और ये देखिए, ये इसकी लीव गिर गई थी एक, और उसमें से ही एक छोटा सा पप और निकल रहा है, इसमें छोटा सा बेबी प्लांट भी आ रहा है। और ये बस इन प्लांट्स को ध्यान रखने की बात ये होती है इनके लिए कि इनको केवल कैक्टस पॉटिंग सॉइल में ही लगाना चाहिए, ये सब तरह की सॉइल में ग्रो नहीं कर सकते। इनको सैंडी सॉइल में लगाना चाहिए और कोकोपीट वाली सॉइल को अवॉइड करना चाहिए। और इनको कम से कम एक से दो घंटे की मॉर्निंग की सनलाइट की ज़रूरत होती है जो succulents वैरायटी के प्लांट्स होते हैं। और इसके पीछे ये रखा है मैंने मिनिएचर वैरायटी का जनाडू। जनाडू वैसे आपने बड़े बड़े लीव्स वाले देखे भी होंगे और एक ड्रॉफ वैरायटी का जनाडू मेरी दूसरी बालकनी में है, आपने पहले वीडियो में देखा होगा। ये उससे भी छोटा मिनिएचर वैरायटी का जनाडू है जो केवल चार इंच के पॉट में लगा हुआ है। और ये बहुत ही छोटा इसकी लीव्स हैं, देखिए बहुत छोटा, बिल्कुल फिंगर से भी छोटी लीव्स होंगी शायद इसकी। और ये जो है मैंने सिक्सटी रुपीज़ का परचेज़ किया हुआ है ये, और ये कोकोपीट में लगा हुआ था, तब से इसमें कोकोपीट में ही मैंने इसको लगाया हुआ है। और ये भी easy to grow, easy to maintain plant होता है और इसको भी ज़्यादा वाटरिंग की, ज़्यादा सनलाइट की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है, बस ये कम लाइट में, लो लाइट स्पेसेस में भी ये ग्रो करते रहते हैं। और ये मैंने लगाया हुआ एक डक प्लांटर में स्पाइडर प्लांट। ये स्पाइडर प्लांट के जो प्लांटलेट्स आते हैं ना, स्पाइडर्स में से जो निकलते हैं, उसमें से ही मैंने ये लगाया है, ये छोटा सा। और ये डक प्लांटर मैंने लिया था वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। और ये जनाडू का जो प्लांटर है ये मैंने लिया हुआ है सिक्सटी रुपीज़ का। और इसके साथ ही मैंने रखा है ये स्नेक सॉरी स्नेक प्लांट है ये। स्नेक वैरायटी का ड्रॉफ वैरायटी का प्लांट है ये, बर्ड्स नेस्ट प्लांट भी इसको बोलते हैं। और ये बहुत ही छोटा सा प्लांट है, चार साल हो गए इसको, तब से ये इतना ही ग्रो हुआ है और इससे ज़्यादा ग्रो ये होते भी नहीं हैं। ये मल्टीप्लाई बहुत तेज़ी से होते रहते हैं। इसके पीछे एक छोटा सा प्लांट और भी आ रहा है और ये मैंने कुछ फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ का परचेज़ किया था। और इसके साथ ये रखी है मैंने यहाँ पे सीडम मॉस। ये सक्यूलेंट वैरायटी की ग्रास होती है एक तरह से। और इसकी लीव्स देखिए कितनी छोटी हैं, जैसे बासमती चावल का दाना होता है ना, बस उतनी बड़ी इसकी लीव्स हैं।
और ये सक्यूलेंट वैरायटी की ग्रास होती है और कटिंग से जो ये ब्रांच की जो छोटी छोटी ग्रास की कटिंग्स है ना, इससे भी ये आसानी से ग्रो हो जाती है। और अभी तो ये बस मेरे मिट्टी के एक छोटे से कुल्हड़ में लगी हुई है, मैं इसको शिफ्ट करूँगी, मैंने कटिंग से ही ग्रो की हुई है। और ये जो ग्रेप्टो पेटेलम के प्लांट्स होते हैं ना, यहाँ पर ये इनको बहुत कॉस्टली बोलते हैं, इनकी रेंज ये यहाँ पे बोलते हैं कुछ हंड्रेड रुपीज़ से वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में मिलते हैं। एक प्लांट मैं आपको और दिखाती हूँ मिनिएचर वैरायटी का, ये है पॉल्का डॉट प्लांट, हाइपोस्टीस भी इसको बोलते हैं। और ये जो प्लांट है ये भी बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होते हैं और इनकी लीव्स बहुत छोटी छोटी होती हैं और इनमें पॉल प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं इसमें पोल्का डॉट का कुछ पैटर्न होता है, इसमें मैरून, पिंक, रेड, पर्पल और भी बहुत सारे कलर्स आते हैं। और ये फेरी गार्डन्स के लिए, miniature gardens के लिए बिल्कुल परफेक्ट होते हैं क्योंकि ये छोटे पॉट्स में बड़ी आसानी से ग्रो होते रहते हैं और छोटे स्पेसेस के लिए, इंडोर्स के लिए ये बिल्कुल बेस्ट प्लांट्स हैं। तो आप इन्हें भी अपने miniature garden में रख सकते हैं बिल्कुल। और देखिए ये भी बिल्कुल छोटे से ही पॉट में लगा हुआ है, ये मटकी की शेप वाला जो पॉट है इसमें लगा ही पचास पचास रुपए के सिरामिक के पॉट्स हैं, नर्सरीज में अवेलेबल रहते हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और हमारा miniature garden कैसा लगा आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आपके घर में भी कोई ऐसे स्पेसेस होंगे, स्मॉल स्पेसेस या कॉर्नर्स होंगे जहाँ पे थोड़ी सी भी ब्राइट लाइट आती है तो या टेबल्स या या विंडो सिल के पास आप वहाँ पे भी इस तरह से आर्टिफिशियल ग्रास लगा करके थोड़ी सी आप प्लांट्स, छोटे प्लांट्स जो होते हैं वो रख करके आप वहाँ पे भी अपने लिए miniature garden इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye, thanks for watching.